अलो दोस्तों आज बात करते हैं OTS होते क्या आखिर होटल लाइन में OTS का मतलब क्या होता है और यह हमारे होटल की सेल्स को कैसे बढ़ाते हैं अब नहीं का मतलब होता दोस्तों Online Travel Agency जैसे में क्वाइं ट्रेप, Airbnb, Goibigo, Booking.com, Agoda, ClearTrip तो यह सारी दोस्तों Travel Agency होती है इनका काम क्या होता है इनका काम होता Online Booking Create करवाना और जो वोटल इन पर लिष्ट होते हैं उनको वो Booking Provide करवाना से ओं-lion Travel Agency के पास दोस्तों काफी सारी Booking होती है जैसे जो ट्रैवलर कर रहे होते हैं वो तो बूकिंग मनाते हैं उसके साथ-साथ निगे टूर पैकेज होते हैं जैसे किसी को घूमने जाना जैसे किसी को डैली से केरल गूमने जाना है या डैली से गूआ गूमने जाना ह या कौई वर्ल्ड टूर करने हैं तो इनके बहुत सारे ट्रैवल पैकेज चलते रहते हैं तो वहां से भी हमारे होटल के लिए हमारे रहारे सोट के लिए बुकिंग बनती हैं तो अगर कोई भी कहीं पर घूमने जा रहा है या फिर उसने कोई टूर पैकेज लिया है तो कहीं ना कहीं पे तो रुकेगा तो यह कंपनिया क्या करती है उनको हमारे होटल में स्टेक करवाते हैं जो भी इन कंपनियों के साथ होटल लिस्ट होता है इसके बाद प्रोपर्टी उन्वर्स क्या सोचते हैं जैसे उन्होंने कहीं पर लिष्ट करवा दिया पर लिश्ट करवा दिया फिर मेट मैं ट्रिप स्पण है बुकिंग अपने आप आते रहेंगे दोस्तों उस पर बिक्राम करना होता है उनके पोर्टल पर काम करना होता है डेली-डेली ताकि यह पूह हमारी listing सबसे उपर है दूस्रा हमें और भी करना होता कि हमारी चाहिए पर हमारी चाहिए हमारी सीटे का नाम है और सब्सक्राइब करना है तो पहले दस होटल में 20 अपना पना एक होटल स्लेक्ट कर लेता है अगर आपका टूर्ड में होटल हो रखा है तो वह एक अलग बात हो होती है फिर तो चाहिए आपका होटल बिलकुल लाश्ट में आ रहा हो तो आपकी बुकिंग से रहेंगे अब जो काफी सारी प्रोपर्टी है जो अभी तक पर लिस्ट नहीं हो रहे हैं वह इन ओनलाइन ट्रेवल एजेंशियों साथ जैसे सब्सक्राइब बुकिंग डोट को मैंने अभी आपको बताया या फिर कोई भी ट्रेवल एजेंसी वह यह पुस्ता कि रहें बुकिंग कितनी देती हैं तो दोस्तों काफी सारी बुकिंग होते हैं जो हमारे साथ काम करें प्रोपर्टी या वह एक लाग से पौंच लाग रु इसमें मैन रहता है हमारी प्रोपर्टी उपर आए हमारी प्रोपर्टी जिस भी प्लैट्फों पर रजिस्टर हो जिस भी ओटीए पर रजिस्टर हो वह उपर आए और हम इसी चीज़ पर वर्क करते हैं जो भी प्रोपर्टी हमारे साथ होती हैं हम उनकी प्रोपर्टी को स ज्यादा से ज्यादा बिजनस आसके और दोस्तों इन में सब से खास बात यह होती है कि आपको जैसे आपकी प्रोपर्टी लिस्ट हो गई आपको सिर्फ उन्हीं बुकिंग पर कमीशन देना होता है जो गैस्ट आपके पास आए हैं उन ओट यह के थ्रूप इसके अलावा से नुक्सान होटल का कहां पर बंबसान है च्पwide और खास बात तो दोस्तों आज के समय में यह उरके कापी सारी प्रॉपर्तिया का शरे रहा स happens मि इसको करते हैं हर कोई आज के समय में मोबाइल का इस्तेमाल कर रहा है उनका Google Map पर पेज तक नहीं है मलब होटल एवलेबल है और उनका Google Map पर पर पेज नहीं है और वह यह सोचते हैं हमारे पास बिजनस नहीं आ दोस्तों हमें Google Map पर हमें OTS पर जरूर अपना होटल लिस्ट करना चाहिए इसका कोई चार्ज थोड़ी ना है कि आप से कोई मंथली चार्ज ले रहा है इसका जो भी थोड़ा वो चार्ज होता हो गैस्ट के आने के बाद ही होता है और काप सारे गैस्ट तो ऐसे होते हैं जो बनाते हैं जो सिरफ पोर्टल पर देखते हैं और आपके पास डारेक्ट आ जाते हैं अब जैसे हम एक्जामपल यहां पर तो कोई चार्ज है नहीं किसी चीज के लिए गूगल मैप पर आज के टाइम पर कोई ट्रेवल कर रहा है कोई ट्रेवलर कहीं पर और वह सीदा ह्ते हैं कि हमारे पास बिजनस या रहा यह फिर हमारा में चलता है तो अगर हम हर एक चार्ज को उप्ते हैं और मनें अपना州 मैप पूरी तरीके से भी मैं कर रहा है और परहम列ंने आपना मूबाइल मंबर दें रखा है और इसके बाद Trot correct भी देख है और हमने अप पे भी ना हो अगर आपकी रेटिंग अच्छी है अगर आपके होटल के फोटो अच्छे हैं अगर आपका सब उप्तेमाइज हो रहा है Google Map Optimize है तो आप एक मेन लोकेशन वाले होटल को भी टक कर दे सकते हैं या फिर अगर आपने होटल अभी नयाई किया है तो जो होटल 5 साल से रन कर रहा है और उसने कहीं पर आपने लिस्टिंग नहीं करवा रखी और उसके बाद अगर आप अच्छी सर्विस दे रहे हैं तो आप उस होटल को भी पीछे चोड़ सकते हैं बुकिंग के मामले में क्योंकि दोस्तों आज का समय ऐसा हो गया है हर कोई फोन से ही खाना ओडर कर रहा है उसको जहां पर भी स्टे करना होता है अब वह समय जा चुका जब पहले सिर्फ बस टेंड के पास ही आप रेल्वे स्टेशन के पास ही जो होटल होते थे वह चलते है अब ऐसा कुछ नियाब आपका होटल चाहिए में लोकेशन पर नहीं है पर आपका वसे ओनलाइन होटल रजिस्टर है आपका हर एक प्लेटफोर्म पर रजिस्टर है तो आपके पास डेफिनेटली गैस आएंगे ही आएंगे और आपने एक चीज़ नोटिस की होगी जो आपके होटल में आ गए जो अगर आपका होटल लिस्ट नहीं होता तो आपके पास आने ही नहीं थे उसके बाद कुछ गैस्ट बुकिंग करकर आ गए तो ऐसे में फ्लो बढ़ता है उसके बाद फिर अगर उनको आपकी सर्विस अची लगती है तो गैस्ट दुबारा भी लिए आपके पास आते हैं और सेकिंड विसमें हावरली स्टेक भी ऑप्षों मेल जाता अगर हम अपने होटल को हार्ली स्टेप देना चाहते हैं जैसे एक रूम है 24 hours के लिए कोई के लिए करना और हम यह चाहते हैं 24 Hours के लिए छोड़ों कम पांसा आवर्स के लिए तो हम उसको चाहते हैं तो हमारे पास यह ओप्शन भी हो जाता है उसमें हम चाहें तो इसको एक्टिवेट कर सकते हैं चाहें तो हम इसको डिया कर सकते हैं हम अपनी occupancy के इसाब से सारी चीजे मैंनेज करते हैं इसके बाद जैसे हम देखते हैं कि हमारे कुछ रूम्स खाली रहे हैं आज के दिन इवनिंग में तो हम अपने होटल का प्राइस ड्रोप कर सकते हैं तो अगर हमारा होटल सबसे उपर आ रहा है तो अगर आपके होटल का बनने शुरू हो जाते हैं क्योंकि आपकी रेटिंग्स अच्छी है कस्टमर यह सुचता हां में को इसमें जाके सर्विस मिलेगी और होटल के स्टाफ का अच्छा होगा और इसके बाद दोस्तों अगर हमने हमारे होटल की रेटिंग्स भी अच्छी कर ली फोटो अच्छी प्राटी को जरूर रखना है हमें फूंस में एड हो फससे नहीं है हमारे हमारा गूगल में पच्छे से लिंक हो हमारी प्रॉपरटी इसके साथ जितने हैं पके इस Das इसके बाद विजनस अपने आपगा करने लग जाता है अब इसके बाद दोस्तों का सारी होती है होते पास पांच रूम होते हैं तो वह सोचते क्या मेरे को होटल लिष्ट करवाना चाहिए मेरा या फिर होते हैं थोड़ा आउटर में है वह सोचते क्या हमें करवाना चाहिए आपको जरूर करवाना चाहिए क्योंकि इसमें हमारा जाही क्या रहा है इसमें हमारा सिर्फ कमीशन जारा जो गैस्ट हमारे पास आ रहे हैं और बस जब आपके पास गैस्ट आजाए आप उसको सर्वीस अच्छी दीजिए उसके बाद राइगुलर होएगा आपकी सेल्स अटोमेटिकली बड़े हैं तो उससे काफी ज्यादा उक्यूपेंस से बड़े ही साथ में अगर आपके प्राइस ज्यादा बड़ा सकते हैं तो आपकी सर्वीस अच्छी हो गई आप में लोकेशन पर हो गए तो आप उसमें आपके प्राइस इंक्रीज कर दीजिए ताकि इससे आपकी प्रोपरेटी भी बेनिफिट में रहेगी आप सर्वीस भी अच्छी दे पाएंगे आपका रूम के लिए 3000 उपे सोच रहे हैं तो आप और भी अच्छे से को सर्वीस दे पाऊगे और जो प्रोपर्ट यहां बिल्कुल में लोकेशन पर नहीं है थोड़ा हां साइड में आती है थोड़ा हम मैं लोकेशन से हटके आती है वह प्रोपर्ट या थोड़ा हापने प्रूर करवाना चाहिए ठीक है दोस्तों मिलते हैंसे नेक्स्ट वीडियो में अगर आप कोई और प्रोपर्टी को लिस्ट क पर लिस्ट करवानाब साथित तो आप इस नमबर पर कोल कर शकते हैं ऩ। हम आपके पर्रीक्स अध्यों पेरफित कर देंगे और आ अच्छे से ओप्टिमाइज रखेंगे